नमस्कार अमारे खास कारीक्रा मुद्दे की बात में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ गौरी शंकर उत्तर प्रदेश में चुनाव है और चुनाव में तमाम राजनेतिक दलों के एक एक कदम के कई माइने होते हैं जिहां राह चलते अखलेश यादव और प्रियंका गांधी की मुलाकात हुई दूआ सलाम हुआ राम राम भी हुआ मुस्कुराहट भी खेरी गई इसके बाद एक नया दौर शुरू हुआ कयास लगाने का किस मुलाकात के क्या माइने है एक पूछताच एक हरियत पूछने के क्या माइने है कई लोग कह रहे हैं कि दरसल प्रियंका गांधी इस बात पर मुहर लगा रही है जो बकाइदा उनकी तरफ से कहा गया कि गठ बंधन चुनाब के बाद भी हो सकते हैं यानि कि बीजे पी को हराने के लिए बीजे पी को सब्था से बाहर रखने के लिए प्रियंका गांधी किसी के साथ भी गठ बंधन कर सकती हैं और परदे के पीछे दरसल समाजवादी पारटी और कॉंग्रिस पारटी एक ही है अलग उलग चुनाब परिशार भले ही हो रह Xiao लेकिन एक ही हैं दोनों लेकिन सवाल उठता है कि इस वक्त उत्तर प्रदेश में योगी की आंधी है बीजेपी कह रही है ना दावे कर रही है योगी की आंधी है तो परदे की पीछे जो खेल चल रहा है क्या उसका कोई मतलब होगा क्या प्रियंका गांधी की जरूरत जाए तो प्रियंका गांधी का इस्टेंड क्या होना चाहिए उसके बारे मों समझाने की कोशिश कर रही है इसी पर हम चर्चा करेंगे लेकिन पहले की रिपोर्ट हम आप तक पहुंचाते हैं राह चलते अखलेश प्रियंका की मुलाकाद राम सलाम और खैरियत के बाद मुस्कान इस मुलाकाद के क्या है सियासी माईने यूपी में चुनाव है और चुनावी नजारे भी दिल्चस्प दिखने लगे हैं राह चलते अखलेश जयंत और प्रियंका गांधी की मुलाकाद के अब कई माईने निकाले जा सकते हैं आज की राजनिती में हर कदम के माईने होते हैं और माना जाता है कि चुनाव में नेता कुछ भी बिना राजनितीक नहीं करते तो फिर अखलेश जयंत और प्रियंका गांधी के बुलंद शहर में आमने सामने होने अभिबादन करने के क्या सियासी माईने हैं प्रियंका के चुनाव बाद गठ बंधन के संकेत पर मुहर लग गई पहले ही कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी में दो-दो सीटों का समझोता हो चुका है अखलेश यादव श्रीपाल के खिलाफ कॉंग्रेस अपने उमिद्वार नहीं खड़े कर रही है राय बरेली और अमेठी से समाजवादी पार्टी के उमिद्वार भी खड़े नहीं हो सकते हैं समाजवादी पार्टी को चुनाव बाद कॉंग्रेस की जरुवत पड़ी तो प्रियंका तैयार है बीजेपी के खिलाफ कॉंग्रेस किसी के साथ भी गठ बंधन कर सकती है सपा और कॉंग्रेस में सियासी दुश्मनी बस एक दिखावे की तरह है चुनावी मैदान में दुआ सलाम और अभिनंदन को लेकर सपा और आरेल्डी जैसे उत्साहित नजर आई सपा और आरेल्डी ने बाखाइदा ट्वीट करके साफ कर दिया कि कॉंग्रेस साथ साथ है बुलंद शहर की बुलंद आवाज अब की यूपी में होगा बगला बुलंद शहर में बुलंदी के साथ गुंजा गठ बंधन का जैकारा यूपी चुनाव में जो दिख रहा है वो है नहीं बलकि परदे के पीछे बड़ा खेल चल रहा है वैसे बीजेपी दाबा कर रही है कि दस मार्च को सभी की गर्मी निकालती जाएगी मतलब जीत बीजेपी की होगी फिर सपा कॉंग्रिस की परदे के पीछे वाला खेल का क्या होगा कि विर्णिपूर इंडिया उडिस समाजवादी पार्टी के अत्रिक्त कोई और चुनावती नहीं दे सकता है यह उत्तर प्रदेश अच्छी तरह से जानता है और समझता भी है जहां तक हमारे नेता अधनी अख्लेस यादो जी से कॉंग्रेस की राष्टी महासच्यू स्रीमती प्रियंका गांधी जी से मुलाकात का प्रस्ण है तो यह कोई बहुत बली घट्ला नहीं है राजनेता सभी राजनीतिक दलों के कार करता आपस में कोई भ्यक्तिगत रंजिस तो है नहीं कि वह लोग आपस में बात नहीं करेंगे हमारा संघर्स बैचारिक मुद्दों पर है साइधांतिक मुद्दों पर है और समाजवादी पाल्टी उन्हीं मुद्दों के साथ राजनेतिक प्रशार का परिचे देते हुए इसमें राजनेतिक नितलत निकालने की बिल्कुल इसमें जरुवत ने वह इसको कौन सी बड़ी बात है लेकिन कयासों का बाजार ही अलग होता है और कयासों के बाजार में उतर कर देखिए तो फिर कई माइने निकाले जाते हैं और उन्ही माइनों के आधार पर जब चीजें कुछ कही जाती है तो मालूम चलता है कि सब चीजें तो पहले हो रही थी, इसलिए इस तरह से दुआ सलाम और राम राम जैसी घटनाएं हो रही थी, सियासी घटनाएं हो रही थी, लेकिन क्या है इसका मतलब, समझेंगे कई मिहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सिर्फ यही इसी पर हम लोग डिबेट नहीं करेंगे, बलकि उत्तर प्रदेश की सियासी फिजा में इस वक्त गर्माहट बढ़ती जा रही है, गर्माहट इसलिए है कि बीजेपी कह रही है कि अब योगी की आंधी आ चुकी है, विपक्ष पुरी तरह सिधराशाही हो जाएगा, होगा नही होगा अलग बात है, समाजवाधी पार्टी कह रही है, 400 सूपर सीटे लाएंगे, तो फिर प्रियंका गांधी को राम दुआ सलाम करने में क्या फर्क है, करें, अगर उनको इतना कॉन्फिडेंट है कि उनकी सरकार बन रही है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, चली इस वक्त सही नमसकार प्रणाम हुआ, एक ही रास्ता भुलंद शहर जहां से दोनों पार्टियों का पार्टियों की जो चुनावी रत्वी आत्रा है, वो गुजर रही थी, इसके बाद आमना सामना और फिर कई तरह के कयासिस वक्त लगाए जा रहे हैं, लेकिन एक बात तैह है, प् बीजेपी के खिलाफ गट बंधन में जा सकती हैं, उस पर वो मुहर लगा दी है, भले ही अन जाने ही, लेकिन उनकी तरफ से मुहर लग चुकी है, तो इसी पर हम लोग आज चर्चा करेंगे, और चर्चा करने के लिए इस वक्त कई महबार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और चलते हैं उनके पास, डॉक्टर कौशल कांत मिश्राजी इस वक्त हैं, बीजेपी के प्रवक्ता, तो सियासी मुस्कुराहट इस मेल मिलाप के माइने के हमें, थोड़े देर के बाद अपने मेहमानों के पास आऊंगा, लेकिन एक बार फिस मैं आपको बता दूँ, इस चुनाबी प्रचार में कई सारी बातों का जिक्र किया जा रहा है, गर्मी निकालने की बात, चर्वी उतारने की बात, साथी साथ हिंदूओं के अंदर भूसा भर देंगे, भूस भर देंगे, इसके अलावा हिंदू गर्दी की बात हो रही है, तो भाशा की, सियासी भाश का मर्यादित नहीं है तो इसका प्रभाब जनता की उपर किस तरह से पड़ेगा इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे जानने समझने की कोशिश करेंगे और साथी साथ एक बात जो उत्तर प्रदेश की चुनाव प्रिशार में देखने को मिल रहा है भले ही चुनाव आयोक की तरफ से कई सारे गाइडलाइन्स टाय किये गए हैं कोरोना को देखते हुए इसके बावजोद कहा तो गया कि ना बड़ी सभाब कर सकते हैं ना चुनावी रैलिया निकाल सकते हैं और डोर टो डोर कैम्पेंड बिलकुल आप कर सकते हैं लेकिन इन सब चीजों को भी देख जी सवक्त हैं बीजेपी के प्रवक्ता डॉक्टर कोशल कांत जी बहुत बहुत आपका स्वागत है अभी मन्नी उत्यागी सवक्त हैं प्रवक्ता कॉंग्रेस पार्टी के अभी मन्नी उत्यागी जी आपका स्वागत है अभिशेक सोम जी सवक्त हैं प्रवक्ता प्रियंका गांधी राम राम ही उनकी तरफ से कह दिया गया तो सियासी बाजार के जो कयास है या कह सकते हैं जो कयास वाले जो बाजार है उसमें इतनी छटपटाहट और इतनी घवराहट क्यों होने लगी जरा बताईए सर देखिए चुनाओ का पारा बहुत हाई है और चुनाओ के टाइम में मौसम में इस तरह की चीज़ें होती है और जरा सा भी कोई भी जेश्चर होता है अगर किसी भी नेता का दूसरे नेता के परती तो वो एक बहुत बड़ी ख़वर मन जाता है और उसके तमाम माइने निकाले जाते हैं अलाकि ये देखें जेश्चर जो था कि एक निश्चतरूप से उसमें एक शालिन्ता थी ये थी कि उसमें एक आपसी जो होता है संसकार जो होता है अपस का अभी वादन जो है और भाई चांस वो एक दूसरे आमने सामने आ गए तो अब चुकि हो सकता अब ये बात ये भी ही क्या अगर भाज़पा और प्रियंका का जुरूद आमने सामने का तो भी क्या ऐसे प्रिंगा करती सवाल ये भी है क्योंकि यहां पर देखें विपक्षी दल है सभी ये लोग चाहे वो समाजवादी हो चाहे जो जो है जैन चौधरी की पार्टी को हो चाहे वो पंग्रिस हो तो लेकिन फिर भी एक प्रियंका ने अपनी तरफ से जो पहल करी है जो शुकूद से ये दिखाता है कि उनका विक् मतलब आप कह रहे हैं मतलब आप कह रहे हैं पंद सहाब की देखिए गर्मी बहुत जादा बढ़ गई थी तो उस उस बीच में एक वीडियो जो आया है वीडियो थोड़ी सी सूधिंग थी है ना कंफर्टिवल बढ़ा अच्छा लगा है ना गर्मी उतार देंगे चर्वी कि प्रियंका गांधी पहले ही कह चुकी थी कि हम चुनाब के बाद गठ बंदर में जाएंगे तुस पर मुहर भी उनकी तरफ से लग चुका है मैं आओंगा राजन्यतिक विशलेशक आशुतोस जी के पास आशुतोस जी एक बात बताए इसके बावजूद सब कुछ अपन कॉंग्रेस पार्टी लगातार हमलावर रही समाजवादी पार्टी के काम को लेकर इसके बाद समाजवादी पार्टी कॉंग्रेस से कैसे किनारा कर ली देखने में तो यही लगता है कि कितनी बड़ी सियासिया दावत है दोनों पार्टीयों के बीच में तो क्या ओ दिखा बावा है यानि कि चेहरा कुछ और है मुखोटा कुछ और है जनता को कुछ और दिखाये जा रहा है और बाकी अंदर-अंदर पूरी तरह से गर्माहाट बनी हुई है कि जब भी मौका मिलेगा हम दोनों साथ-साथ है मुझे लगता है बिल्कुल जायज नहीं है आशुतोर जी मैं इस बात से बिल्कुल इतिफाक महीं रखता आप साम दाम दंड भेद नीती ठीक है पुरानी चीजे है इसको अब आज की परिप्रिक्ष में इसको लागू करना ठीक नहीं है राजनीती एक शुचीता जैसी है ना तभी आप जनता का भला करेंगे दाम साम दाम दंड भेद नीती राजनीती में आने की वजह से राजनीती का बेड़ा गर्ख हो गया पूरी तरह से मैं जायज नहीं मानता हूं आप बोलिए लेकिन अपनाने के लिए त्यार है और यह इनका घटबंदन जो है एक उसे को जाइन कर लेंगे यह उसी घबराट का इनका विशह है और इस समय कॉंग्रेस पार्टी में बहुत ज्यादा घबराट है है अखिलेश यादा हो कुछ अपनी पार्टी को होल्ड करने में काम्याब हुए है पहले से कुछ उनको बीजेपी का कुछ फाइदा हो रहा ह मतलब आप एक कहना चाहरा है आशुतोजी कि जब यूपी के दो लड़के फेल हो गए उसके बाद बीजेपी की सरकार बन गई तो यूपी के दो लड़के भले ना सामने आएं लेकिन अभी भी दोनों के बीच का जो एक बहुत पतली सी लाइन का जो गठ बंदन है वो बन है आप बहुत मजबूत हो और मेरा साथ लेकिन मैं तो पूसता हूं अखलेश यादव इतने मजबूत हो गए 400 सीट जीतने का वो दावा कर रहे हैं तो फिर प्रियंका गांधी कुछ भी कहले क्या उनको उनकी जरुवत ही नहीं है उनको मैं आता हूं मैं प्रवक्ता इस व दस मार्च को निकाल देंगे है ना उसके बाद कहा जा रहा थे कि चर्वी बहुत चड़ गई है चर्वी उतार दिया जाएगा हम बकाइदा नाम लेना चाहेंगे कोई दिक्कत नहीं है कि हैंड पंपर वोट लगाईए जो कह रहे थे ना जैन चौधरी सब की चर्वी उता चुनाब में हिंदु मुस्लिम जंता को छोड़कर के लोग हिंदु मुस्लिम जाती पर आ जाते हैं अब बताईए अखलेश यादम मिल लिए प्रियंका गांधी हाई नमस्कार कर दी क्या दिक्कत है सर अगर किसी से कोई दुश्मनी भी है अगर रास्ते चलते हाई नमस्क कार हो जाए तो बहुत अच्छी बात है ना कि दुश्मनी खत्म हो गई लोग दुश्मनी खत्म करने के लिए तमाम तरह के प्रपंच करते हैं तमाम तरह के समझोते करते हैं यहां पर आटोमेटिक हो रहा है नचुरल क्या दिक्कत है बीजे पीस पर क्यों वियंग कर रही है तो हुआ नहीं हर जगह चुटेले अंदार चल रहा है आप लोग का है और उसके बाद जो मुस्कुराहाश है वो यह बता रही है कि तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो अपने हार का गम क्यों छुपा रहे हो तो यह बस इस मजाज की बादा बड़ा सधी बढ़ा है देखत करीके से जाजनेताओं को बिलना चाहिए बिलना है ठीक है उसका संदेश साफ है और जी करेका भी चैच चुकी है तो इसमें तो ओपन चुट है ना वो तो बोल चुकी है कि हम समर्थन का कोस इलेक्शन गटबंदन करेंगे उन्हें मालूम है कि वो हार गई है और कॉंग्र इसमें उनको करने का पूरा हस्ता है और वो लिखली चल रही है तो चर्चा तो होगी ना चर्चा करते रहिए गर्मी आप लोग निकालते रहिए बाकी समाजवादी पार्टी वैसे मैं तारिफ करूंगा एक बात की बड़ी तारिफ मैं करता हूं अखलेश यादब की अभ भाशन उनका कहने का स्टाइल भी बड़ा अच्छा लगता है ठीक है राजनिती है तो थोड़ी सी अव्यंग्यात्मक तरीके सी चीजें कहने का एक तरीका अच्छा अभी मन्यों एक बात बताएं लोग खुब बात बना रहे हैं कि अखलेश यादब एकदम से जैसे ही उन कि बहुत हडवड़ी में आए बहुत तेजी से आए कि कहीं प्रियंका गांधी निकल न जाए बताएं सर देखें हम जिस समाज में रहते हैं उस समाज के नियम कायदे भी हैं उस समाज में सम्मान दिया जाता है जिस समाज में हम लोग रहते हैं एक बात तो इस पर शोचु हो रहा है और वीपक्स की राष्टे लोगदल की तरफ से हो रहा है एक तरफ जो सथा में बैठे वे एंकारी लोग वो कहरे हैं अबाजान वो कहरें अली बाहू वली वजरंग वली वो कहरे हैं कि एलाज कर दूंगा वो कह रहे हैं कि जरमी निकालतूंगा यानि कि जैसे कि हल्दी गाटी का यूद लďने जा रहे हो च्बकि चैंट बहान कर लें गिसको सत्ता देनी है किसको नहीं देनी फ़ली के गुंडों की तरह वहवार कनना यह संसकार नहीं है में हैं RLDA भी कह रहे हैं चर्वी उतार देंगे आपके कहराना में जो प्रत्याशी है उनके समर्थकों का बकाइदा जो वीडियो वारन हुआ उ तो बहुत ही शूर मचा मचा कर कह रहे हैं कि हिंदूों के अंदर भूस भर देंगे बकाइदा एक समाजवादी पार्टी की विधायक है, मेरेट में बकाइदा उन्हें कहा हिंदूगर्दी बढ़ गई है, अब सुनिये बाई साब, हिंदूगर्दी बढ़ गई है, तो यह कौन सी भाशा है, जराय बताएं, जो हिंदूगर्दी के जिन्होंने बयान दिया अरफी गंतार इन्हें, वहां तीसरे नमबर पर जा रहे हैं, उन्होंने पांसो के करीब कबूतर पाले हुए हैं, और खुद है ना उनका जो वोटर है, उनका अंसारी समाज उनके खिलाफ है, वो कभी पांस साल उनको मिले ही नहीं है, वो रोज उनकी पिर दिस्पिर्दा लगाते हैं आप जीतने जा रहे हैं, वो खुद जा रहे हिंदों मुसल्मान हो जाएं, क्यों अच्छा मैं थोड़ी दिर के बाद फिर आऊंगा आपके पास, सोम साहब से एक सवाल लेंगे, इसके बाद मैं ब्रेक पर जाना चाहूंगा, सोम साहब एक बात बताएं, बहुत अच्छा लगा, प्रियंका गांधी कम से कम ठीक है, एक अच्छी, अब एक बड़ा अच्छा बहतरीन इनिशेटिव उनकी तरफ से लिया गया, उन्होंने पूरी दुनिया को बता दिया, कि हम समाजवादी पार्टी के साथ हैं, लेकिन आप लोग आरोप लगाते हो ना, कि इस वक् पता नहीं, सबको बहुत बहतरीन बताया, इसको कैसे डिफाइन कर पाओगे, प्रियंका गांधी इस बारे में कुछ कहती नहीं है, बसे, वासित्ता ये है, कि उत्तर प्रदेश के जो चुनाव में भार्ते जंता पार्टी बॉक्लाई होई है, और उनके पास अब वो अप करने लगे, समाज में इस तरह के भार्ते जंता पार्टी के नेता खुले मंझ से कहने लगे, घर बापसी करा देंगे, धर्मांत्राव करा देंगे, तो मुझे लगता है कि उस पर प्रतिक्लिया उन्होंने व्यक्त की, जो वहां की प्रतियाशी है इस समाझ तो ये समाज मे ये इनके पास कोई और मुद्ध है, मुद्ध पर बात होने चाहिए, डवलोप्मेंट पर बात होनी चाहिए, इंफरस्टोर से संपनी चाहिए qaaman करने ले अपना दंवर कराने का प्रयास करती रही तो 2017 सर जो चुनाव था उस्तर प्रदेश की भोली भाली जन्ता को इन्हों ने बहला कर फुसला कर अपने पक्षमिभोग तो करा लिए अब आप यह बताईए 2022 सर जो चुनाव भारते जन्ता पार्टी जो लड रही है उनको डवलप मुझे लगता है कि यह सब चीजे क्योंकि इनके पास मुद्धा नहीं है इसलिए बॉक्स लाए हुए है कहराना चले जाते हैं माने ग्रह मंतरी की वहाँ पर जाने की क्या वशक्ता थी पलायन का मुद्धा इन लोगों ने उठाए और कहते हैं नाही धनसन नाही धनसन से ज्यादा तो उत्तर प्रदेश की यशश्वी मुख्यमंत्री पर मुकदमें तो पहले अपने गिरेबान में जाके जब दूसरों पर टीकर टिपनी करें तो यह उत्तर प्रदेश की जंता समझ चुकी है सोम साब मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज था लगता है मुझे लगा कि आप कॉंग्रेस के प्रवक्ता है मन्य उत्यागी को मैं समाजवादी पार्टी का प्रवक्ता समझ गया सवाल उलट-पुलट हो गया लेकिन एक बात बोलू सर सवाल उलट-पुलट होने के बाद भी जव सब्सक्राइब को मैं देख रहा था अभी मन्य उत्यागी का जवाब और सोम साहब का जवाब में कोई खास फरक नहीं था अब समझ में आ गया सर पक्का मुहर लग चुका है अब पता नहीं पता नहीं समाजवादी पार्टी 400 सीट ले आए तो फिर प्रियंका गांधी को ह प्रियंका गांधी के बारे में तो बिल्कुल नहीं तो किसके बारे में कह रहे हैं यह आरंब है प्रचंड जो है जनता के बारे में दरसल है जनता जिस पर मुहर लगाएगी आरंब का मतलब पश्मी उत्तर प्रदेश से जो आरंब हो रहा है चुना प्रचार उसी की प्रचंड जीत होगी और कई में मान इस वक्त हमारे साथ हैं प्यूश्पंध जी के पास चलते हैं प्यूश्पंध जी एक बात बताएं आरंब यानि की पश्मी उत्तर प्रदेश से शुरुवात होने वाला है दस फरवरी लोगों के लिए एक तरह से क्या कह सकते हैं लोगतंत्र का एक पहला उ देखिए कहा तो ही जाता है कि से जोत ने फूरा उत्तर प्रदेश हो जाएगा इसना पियुश्पंध पूरिय बोलें परश्मी बोलें बुंदेलखंड बोलें कभी कहा जाता है पूर्वी उत्तर प्रदेश जीन लिए तो लखनो पहुंच गया पिर इस बार तो कहा जा रहा है पश्मी उत्तर प्रदेश जीट कर दिखाओ तभी लखनो पहुंचोगे जी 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 क्योंकि इस बार जो है कि देखिए एक विपक्ष का ने हवा बनाई हुई है और क्योंकि पश्मी उत्तर प्रदेश लगाता है हमने देखा पिछले आप देखिए दो तीन चुनाओं से 2017 का विदान सबाद चुनाओ और दो लोग सबाद चुनाओ तो जो एक पुलराइशन किया गया वहां पे जाट के बीच में और जो है कि मुसल्मानों के बीच में उसका फाइदा पुरी तरीके से भाज़पा को मिला था इस बार किसान हंदोरन के चंते वो जो दूरी थी वो मिड़ चुकी है और अभी जो RLD को जो सपोर्ट में रहा है वहाँ जैन चौदरी को और समाजबादी पार्टी को वहां पे वो एक बात इस बात को कहने पे इस बार ये कहा जा रहा है कि इस बार जो है कि जैन चौदरी हमारे साथ है तुम्हारे साथ क्या है कुछ नहीं पिछले बार जीत गए जीत गए इस बार जीत कर दिखाओ मैं कौशल जी से पुछना चाओंगा कौशल जी एक बात बताए मुझे ये इसलिए तो नहीं कह रहे है कि रहत माँ हैं और माउ से पास होती है वही तगर सबसार होता है ये तो बड़ा यो इदो बाट सब्सक्राइं अप बोलें। आप बोले मेरे पास भारत माँ है तो अखले शयादब पतार वहीं है Su नई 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 अलग है इस पे तवाल उठाता हूँ क्यों क्यों कि आप ये देखे अभी हमारे पहले मित्र बोल रहे थे कि जो मुझटकर नजर बेंगे हुए बिल्कुल साही बात है पुराजने इतिहास को नहीं उठाना चाहिए लेकिन उसी इतिहा पुराना इतिहास लाज़त के ताम में खाला कर दिया जाएगा तो देश की जनता को इस पहल दिलाना पड़ेगा जनता जनता को सुनिए एक मिनट मैं आता हूँ कौशल आपके कौशल यह आपके पास जनता को बहुत कुछ याद दिलाने की जरूवत नहीं होती है मैं तो मांगता हूँ इस बात को आंधी आ जाए तुफान आ जाए मौसम बिगड़ जाए मौसम खराब हो जाए बर्फवारी हो जाए यहां तक ही धर्ती पलट जाए और तब भी चुनाव आयों की तरफ से चुनाव और मतदान की तारिक तै कर दिया जाएगा न तो मतदा पाता जो होते हैं उनको सिखाने पढ़ाने की जरूरत नहीं होती है उसी साफ से मद्दान करते हैं जो उनकी दिमाग में फिक्स होता है सुम साहब के पास मैं आ रहा हूँ फिर भी सुम साहब एक बात बताए क्या लगाम नहीं लगाते आप लोग ऐसे नेताओं के खिलाफ जो अनरगल बाते करते हैं चुनाप प्रचार के दर्मियान ऐसा लगता है कि पोलराइज को लेकर धुवी करण को लेकर जो आरोप आप बीजेपी के उपर लगाते हैं सबसे ज़्यादा धुरूवी करण आप लोग कर रहे हैं जाती के नाम पर धर्म के नाम पर चुनाप उठागे किजिएगा ऐसे लएगा आप इस तरह के बयान बाजी करके क्या दो संपरदायों को लड़ाना चाहते हैं जो आप पहले पहले दो यार 12-17 तक लगतार प्रियास करते रहे हैं पहले बोलने दीजे हाथ उठाए हुएं आपको मौका देंगे बोलने दीजे सोम जी को बोलिए जब आप यह बताईए आप इंस्टुशन को तोड़ने वाले लोग हैं आजम खांसाद में एक शिक्षा का मंदिर बनाया केवल बच्चों के अंदर एक नफरत से लाई है आप लोगों ने मतलब पूरे उत्तर प्रदेश की जंता नौजवान किसान किसानों को कुछला है तो मैं तो समझता हूं मंसौर की गष्टा पूरे देश को याद है किसानों पर गोलिये चलाते हैं और ये जम्मू कशिमिर में तफरवाजों के मुगत में बापिश लेते हैं तो ऐसी सरकार को जंता कभी मात नी करेगी और इनका सुपार आपके पास है पहला स्वाल को कहा कि हिंदू खत्र बे पड़ जाएगा किस में किस एस्टेट्मेंट इसे स्बूशा गा और वो वीडियो प्ले क्या जब लिए जब यज़िए आइसा किसी में नेता ने नहीं कहा है आजम खाने मुजफर के दंगों आयों को फोंदेर के छुड़ाया था आजम खान की वज़े वाज़े को बाद के चाहिए तो आप यह सोचिए कि पंदरे हजार की प्रोर की प्रोपर्टी को तोड़ करके उस पे उपर घड़ बनाने का काम बाती जल्पा पार्टी में किया है आप गंगों की बात करें थे समाजवादी पार्टी के सब में साफ सो गंगे हुए है एंजियार्बी का डेका है वस्ता सरकार आप ने कह रहे हैं जब कि प्रोपर्टी के मामलों 45 परसनी कमी हुई है यह स सोम साब एक बात बताएं क्या समाजवादी पार्टी को अखलेश यादब को आप लोगों को जो आकड़े एलुक पेश करते हैं बीजेपी की प्रवक्ता की तरफ से कि इतने कम हो गए आप राधी का आकड़े इतने कम हो गए इतना विकास हम लोगों ने किया साथ में से द इन सारे तीन-पांच साल में कुछ काम हुआ है यह उत्तर प्रदेश में या फिर एक लाइन है कि खीज दिया है कि बस विरोध करना है क्या क्या है सोम साब स्टैंड बताएं सब्सक्राइब कुछ भी कह सकते हैं यह तो कह सकते हैं कि नियॉर्क से भी बहतर इंट्रस्ट्र प्रदेश के जारे सरधना के पास छोर में गये थे जन्ता पार्टी चिक पे ठाएंघ जेस तो उनका प्रम वहर भरपूर से सौल अब्सक्राइब किया लेकर तमाम कितार इनके स्वागत के लिए खड़े हुए जाई है ना पस्षी उत्रप्रदेश की जमीन पर आप पैर रखिए आपके नेताओं के समर्थकों की तरफ से उकसाया तो गया होगा आपके नेता की तरफ से ही कि धमकाने वाली जो चीज़ चल रही है चुनाप से पहले कि मतलब वोट कर देना नहीं तो देखना क्या कर दूँगा भूस भर दूँगा जो हम लोग भूसा समझते हैं भूसा भर दूँगा यह सब उचित लगता है आपको विशेग प्रदेश में क्या यही वजूद रह गया क्या यही वजूद रह गया कि कभी अखलेश यादव है ना कभी मायावती तो कभी यह पार्टी तो कभी ओ पार्टी इस वार अकेले आत्चुनाब लड़ रहे हैं उमिद्वार नहीं आप लोगों को मिल रहे थे ऐसे ऐसे लोगो टिकट दे दिया जो दिल्ली में बैट करके हम लोग उसको मतर गस्ती बोलते हैं वो कर रहे थे अचानक टिकट दे दिया गया जाकर कि चुनाव लड़ रहे हैं फिर जितने का चांस कहा है भाई साब सब्सक्राइब को 47 सीटे आई थी उसके बाद मैं 2017 का विजांस दबा चुना हुआ जी तो इतना हलके में आकना यह सब बाते हैं ना इस समय क्योंकि जन्ता के हाथ में बाते नहीं हलके में आकना हूं मैं मैं कॉंग्रेस पार्टी को कभी भी हलके में नहीं लेता कॉंग्रे सब्सक्राइब कर रहे हैं हमें लगते हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं हमें लग रहा किसी प्रियोग शाला में किसी चीज को लेकर के कोई खोज किया जाए तो मुझे लग रहा 33 साल में प्रियोग शाला में भी पता नहीं क्या हो जाए प्रियोग शाला ही बोर हो जाएगे कि भाई साहवा मुझे माफ करो दबाई आपकी नहीं निकलने वाली है कुछ इस तरह की बात तो नहीं है कि प्रियोग पर प्रियोग पर प्रियोग उत्तर प्रदेश में कर रहा है उत्तर प्रदेश को वैसी भी कहा जाता है कि प्रियोग शाला है सियासी पार्टियों के लिए लेकिन लेकिन नहीं पार्टियों के लिए थोड़े ही हैं जब भाजबा को लगा की धुर्मी करन नहीं हो पारा तो वहां जाट पर पहुझ गए अब वहां अब प्रिस्तावक पहुझ गए कि हर बरादरी का शोर्शन इंजिनरिंग कर लेंगे इस सरकार में क्या क्या कर रहा इस सरकार में लाशे वहां अब सुनिये त्यागी पुछ कर रहे हैं बीजेपी वाले को दिक्कत है आपकी बात से सुनिये उनकी बात अब पुरी बात नहीं बोलेंगे तो इतना इतना तो बुरा मौका दे रहे हैं आप तो कॉंटर करेंगा न कोई बारती जनता पार्टी की सरकार दिवारा आएगी और आप देखें अगर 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 तो प्रचार कर लेंगे जनता क्यों साथ है आपके यह मैं पूछ रहा आता ना आप कहते हो सतर साल में काम नहीं हुआ जो साड़े तीन साल चार साल पांच साल में यह कैसे कर दिया आप तो क्या इस बात को डाइजेस्ट करना असान है कि कोई यह कह दे कि सतर साल में जो काम नहीं हुआ हम पांच साल में करके दिखा दिये और उसमें दो साल उस पिरियड को गिना आए जाता है कि कोरोना था काम करने का मौका नहीं मिला तो मतलब मिला तीन साल, तीन साल में उत्तर प्रदेश को कहां से कहां पहुँचा दिया गया, आकड़े क्या कहते हैं, जमीन पर चीजें क्या दिख रही है, क्या जनता इस तरह की बातों को डाइजिस्ट करेगी, क्या उसको दिख रहा है ऐसा, आज का वोटर बहुत समझदार है, वो अब क अगर वोटर समझदार होता ना, तो हमारे देश का लोकतंथर की हालत ऐसी नहीं होती, हमारा वोटर ही तो समझदार नहीं है, मैं पि उस पंद से इस बात को लूँगा, लेकिन पहले आप बताइए, कि क्या है, सतर साल, सतर साल वर से, सतर साल बनाम, पांच साल को कुछ हिस बनता है क्या, या बीजेपी बस हाथ खड़ा करके कह रही हमारी सरकार बनेगी, तिन सो पचास सूपर लाएं, क्योंकि सतर साल में काम नहीं हुआ, पांच साल में हमने करके दिखा है, जनता कितना बिलीव कर रही है, इस बात को नकारा नहीं जा सकता, कारी कारी काल में भी किये, हाना काम तो उसके बाद कौन? अभी शेक, अभी शेक सूम की पार्टी की तरफ से हुई, माय बदी की पार्टी की तरफ से हुई, अब बीजेपी कह रही है कि उन्लों नहीं जितना किया उससे ज़्यादा हमने किया, यह जितना कार गर रहे है, प्यूस पंद के पास पूछूँगा पूछूँगा प्रशेक सोम जी आपको कॉंटर करेंगे वरिश्पत्रकार प्यूश्पंद जी एक बात बताएं लोग दावे करते हैं चुनाप से पहले दावे करने भी चाहिए मैंने कह रहा हूं प्रियंका गांधी जो कह रही है कि लड़की हूं लड़ सकती हूं 40 फिसिद्धी लड़क्यों को आरक्षन दिया गया मेरी मेरी सरकार बने ना बने लेकिन किंग मेकर की भूमिका में आएंगे बकाईदा सोम साहब की पार्टी करी कि हमारी सरकार बनने जा रही है बीजेपी करी हमारी ही सरकार बने गे और 10 मार्च को सब की गर में हम निकाल देंगे ये कुछ 70 साल वर्सेस 5 साल वाला हिसाब किताब लिख रहा है जमीन पर या इसा ही बस बोला जा रहा है तो यूश्पंद जी है तो यूश्पंद जी सुन पारें आप इस सवाल पूछ आपके आवाज कट रही है आवाज आ नहीं रही है सब आवारी है यह सतर वर्सेश पाथ साल का काम यह दिख रहा है यह बस चुनाव है कहने के लिए काफी है नहीं देखिए नहीं दिख भी रहा है ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ जो है कि कही बाते बाते हो लिए तो लेकिन उसके अलावा जो देखिए एक जहा तक हम देखें कि जो थोड़ा बहुत जो है जिस तरह की जो एक इंसे गटनाएं होती थी, जुन्दागटी होती थी, उस पर निश्चितुरुक ते लगाम लगी है, इस पर दोराएं नहीं है, इसका प्लस पॉइंट तो योगी बाबा को देना होगा, आज तर जो है कि देखिए जो पेले वाले हैं, जो थोड़े वोग जो चिनैती होती थी, जो लूट पिया जाता था, जो क्या नामाग ते जो है कि उगाही की जाती थी, उन सब में रिश्चितुरुक ते कंट्रोल हुआ है, लेकिन पुलीस ज्यादा हिंसा कुई है, पुलीस ज्यादा हिंसा कुई है, इनके राज में, और जो है, बड़े- देखा, मंदिर में देखा, लेकिन जो काम समाजवादी पार्टिंग सरकार ने चलाया था, बिल्कुल बहुत अच्छी बात पंसा आपने उठाया, इससे मैं एक सवाल निकाल रहा हूँ, इस सवाल मैं डॉक्टर कोशल कांथ के पास जा रहा हूँ, कोशल कांथ जो बात प पास है, लोगों ने पसंद किया हमारे मॉडल को, बहतरीन काम हुआ है, हम लोग ने संकल पत्र से ज़्यादा काम करके दिखाया, 70 साल में वो नहीं हुआ जो आप लोगों ने 5 साल में किया, मैं इस बात को जानना चाहता हूँ, इसके बाद आप लोग फिर मतुरा की बात क क्यों करने लगते हो, आप लोग आयोध्या की बात क्यों करने लगते हो, काशी की बात क्यों करने लगते हो, हिंदुत्व, राश्ट्रवाद, सांस्कृति, ये सारी चीजे क्यों उठाना सुरू कर देते हो, क्या ये मुलभूत, विशय आप लोगों के हैं, जिसे आप हट उतना नहीं चाहते चाहे डिवलोप्मेंट का मसला कुछी बना रह जाए बताईए सार कोशल जी यह मजबूरी है आपकी या भी आपको सबसे पहले यह बताना चाहूँगा कि उत्तप अर्देश में दो हजाद सत्रह में प्रुदेश की ट्रक्टरेशी 45,000 रुपए उसाला प्रुदेश के 94,000 प्रुदेश की हो गई है आप देखिए 2015 साथारा में दो लास करोड का बजट था जो आज 6 लास करोड का हो चुका है और जो बात हो रही है यह कभी नहीं का गा कि 70 साल में काम बिलकुल नहीं हुआ हम यह कह रहे हैं कि अगर वस्पा और सफा के 10 साल मिल जो मैं बोलो इसको क्रॉस चेक कीजिए और मुझे टैक कीजिए अगर मैं गलत हूं 1947 से लेकर के 2070 सब्सक्राइब में महिला आएं जितनी थी उससे आज 3 गुना महिला आएं 5 सालों में भरती की गई है यह भारती जनता फार्टी करका थी पहली बारा जाती के बाद महिला पुलिस कर्म्यों को भरती किया है तो हमने कर एक्षाइब पुलिस कर्म्यों को पर्मोशन दिया गया है इसके अलावा हम इनकी बात करते हैं बस्ता और सफ़ा की सरकार के समय यह समझ लीगिए 29 चीनी में बंद हुई 29 हमने चौदरी चराल सिंग की करम स्कली चापरावली में रामला जिन इस उसरुआ की बस्की में मुंगरवा की निमल जो उसरु की गोरस्पूर की पिपराई शुरु में उसरु की और हमने अभी तक पूरे भारत वर्थ के टियास में एक दसमलाव पांच साथ लाक करोड का गन्ने का भुक्तान किया यह सतर साल में नहीं हुआ है, कि 15 मेट्रिकल कॉलेज अब बनाने की बात है यह सब जागजी है इनोंने जो जो है जो से एंड बना के नाम दे लिए आपधिर भी नहीं बना है वहां को स्टाब भी नहीं है PR में आप पिला है प्रवानिटल से लिए मैं डॉक्टर मुझे पता है एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज अगर बिना हॉस्पिटल के रहेगा वो नहीं चलेगा मतलब मतलब देखे साफ है डॉक्टर कोशल तो कह रहे हैं उनके दावों के अगेंस्ट में अभिशेक के सोम के पास कुछ है आग दे कि आप लोगी तो सोम साब बस हवाई बाते ही तो करते हो ना हवाई बाते लोग तो आकड़े पेश कर रहे हैं उन आकड़ों को हवाई बाते करके उड़ा देते हो बस लेकिन जनता को अगर फैदा हो रहा है ना सोम साब ये बाते अगर बातों का असर हो रहा है तो मान कर चलिए इस बात को सुम जी ये चार सो तीन में चार सो सुपर सीट लाएं ये तो नहीं चल पाएगा थी देखे दफ्टार आपने अपनी बात पूरी रख लिए सुनने की भी चंता रहे दस भी सेकेंड है अब बिल्कुल सही बात है लुब बढ़िया है क्राइम कंट्रोल पर निवेक तिवारी की प्रदीष सिंह तोमर की प्रदीष सिंह की प्रदीष सर्दना में जुब पहले एक पच्चे की सरयाम बजार में गोपाल सिंग सौंग की निर्मा मत्या की जाती है और आप देखने किसानों को कुछला जाता है सब ठीक है लॉय नौनर बहुत बढ़िया है कुदीख सिंग सेंगर गयतों बलतकारी की पार्टी में बहुत बढ़िया है सब्सक्राइब बहुत लंबी चर्चा हो सकती थी बहुत सारे सवाल रह गए बहुत सारे सवाल जो मुझे पूछना था कॉंग्रेस के प्रवक्ता से समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता से प्यूश्पंत जिसे बहुत सारे ज्यान हासिल करने थे इसके बाद आशुतोजी से भी बहुत सारे सवाल रह गए नहीं हो पाया पूरा लेकिन एक बात तो समझ में आ गई कि चुनाब का वक्त है गरमाहट बढ़ती जा रही है भाशा की मर्यादा भी तूटती जा रही है साथ कहीं कहीं भाशा की मर्यादा तूटने के बावजूत कहीं कहीं से बहुत अच्छे-चे वीडियो भी आ जाते हैं मेल मिला आपको भी अच्छा लगता है लेकिन इस बीच में बीजेपी कह रही है योगी की आंदी है विपक्ष धराशाई हो जगा देखते हैं देखते है कि गर्मी निकलती है चर्वी उतरती है क्या होता है देखना तो होगा क्या प्यूश्पंद जी हम लोग देखेंगे इस बार बिल्कुल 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 चले सर आप सभी यहां पर आए बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद धन्यवाद सर धन्यवाद इस इतना है नमस्कार